हेलो एवरीवन, Jacha Bacha Medihelp में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि आपका एबॉर्शन कंप्लीट हुआ है कि नहीं, आपका गर्भपात पूरा हुआ है कि नहीं, इसका पता आपको कैसे चलता है। एबॉर्शन एक सीरियस प्रोसीजर होता है, चाहे आप मेडिकल एबॉर्शन करवाएं, दवाइयों के द्वारा एबॉर्शन करवाएं या फिर सर्जिकल एबॉर्शन करवाएं, दोनों ही प्रोसीजर में कई सारे रिस्क और साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। जब आप मेडिकल एबॉर्शन करवाते हो, दवाइयों के द्वारा एबॉर्शन करवाते हो, तो इस प्रोसीजर में एबॉर्शन फेल होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। इसके कई सारे कारण होते हैं। सबसे पहला कारण होता है कि अगर आपकी प्रेगनेंसी का समय टेन वीक से ज़्यादा का होता है तब एबॉर्शन फेल होने के चांसेस होते हैं। दूसरा कारण होता है कि एबॉर्शन के लिए आप जिन दवाइयों का यूज कर रहे हो उसकी मात्रा अगर पर्याप्त नहीं होती है, उसका डोज अगर पर्याप्त नहीं होता है, तो इस कारण से भी एबॉर्शन फेल हो जाता है। तीसरा कारण होता है कि दवाइयों के यूज करने का तरीका। अगर आप एबॉर्शन करने के लिए दवाइयों को सही तरीके से नहीं यूज करते हो तब भी एबॉर्शन फेल होने के चांसेस रहते हैं। और अगर आप सर्जिकल एबॉर्शन करवाते हो, सर्जिकल एबॉर्शन में आप हॉस्पिटल में जाते हो, हॉस्पिटल में डॉक्टर आपको सोनोग्राफी करते हैं, जिससे ये देखते हैं कि भ्रूण का, एम्ब्रियो का साइज क्या है, प्रेगनेंसी का समय क्या है, और उसके बाद से आपको आपको एक सक्शन ट्यूब आपके वजाइना में इंजर्ट करते हैं और उसके द्वारा यूट्रस में से भ्रूण को निकालते हैं। तो इस सर्जिकल एबॉर्शन में एबॉर्शन फेल होने के ज़्यादा चांसेस नहीं रहते हैं, क्योंकि डॉक्टर प्रॉपर सोनोग्राफी करके चेक करके तब एबॉर्शन करते हैं। लेकिन फिर भी टू परसेंट चांस रहता है कि कभी-कभी सर्जिकल एबॉर्शन में भी एबॉर्शन फेल हो जाता है। तो इसलिए ये जानना ज़रूरी है कि आपका एबॉर्शन कंप्लीट हुआ है कि नहीं, incomplete abortion के क्या सिम्टम्स होते हैं, अधूरे गर्भपात के क्या पहचान होती है, इसके क्या लक्षण होते हैं। अगर आपका एबॉर्शन कंप्लीट नहीं होता है तो इसके कारण आपको क्या-क्या समस्या आ सकती है, आपको क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है। Incomplete abortion में, अधूरे गर्भपात में आपको क्या करना चाहिए, तो इन सारे सवालों के जवाब को आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आपसे बताना चाहूँगी कि मैं एक फार्मासिस्ट हूँ और हमारा काम होता है कि हम लोगों को हेल्थ के बारे में जानकारी दें। तो मैं आपसे बस यही चाहूँगी कि आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिए ताकि आपको सही जानकारी मिल सके और आपको एबॉर्शन के समय, गर्भपात के समय कोई समस्या ना आए, कोई प्रॉब्लम ना आए। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप जान लीजिए कि incomplete abortion क्या होता है, adhura garbhpat क्या होता है। तो देखिए, नॉर्मल एबॉर्शन में यूट्रस के अंदर जो एम्ब्रियो होता है, बच्चेदानी के अंदर जो भ्रूण होता है, वो एबॉर्शन के समय पूरी तरीके से बाहर आ जाता है। लेकिन जब एबॉर्शन के बाद भी यूट्रस में एम्ब्रियो का, भ्रूण का कुछ पार्ट्स, कुछ टुकड़ा रह जाता है तो उसको कहते हैं Incomplete abortion, adhura garbhpat. जब आप मेडिकल एबॉर्शन करते हो, दवाइयों के द्वारा एबॉर्शन करते हो, जैसे कि आप MTP kits का यूज़ करके एबॉर्शन करते हो, तो इस प्रोसीजर में Incomplete abortion होने के, adhura garbhpat होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। अगर आपका एबॉर्शन इनकम्प्लीट रहता है, आपका गर्भपात पूरा नहीं होता है, तो इसके कारण आपको इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं, जिससे कि आपकी फ्यूचर की प्रेगनेंसी में कई सारी प्रॉब्लम्स और कई सारी समस्याएं आ सकती हैं। और अब जानते हैं कि Incomplete abortion के, अधूरे गर्भपात के क्या सिम्टम्स होते हैं, इसकी क्या लक्षण होते हैं, इसकी क्या पहचान होती है। तो देखिए, अगर आप मेडिकल एबॉर्शन करवाते हो, दवाइयों के द्वारा जब आप एबॉर्शन करवाते हो या फिर सर्जिकल एबॉर्शन करवाते हो, दोनों ही प्रोसीजर में अगर आपका एबॉर्शन इनकम्प्लीट रहता है, आपका गर्भपात अधूरा रहता है, तो उसमें जो सबसे पहली पहचान होती है वो ये होती है कि एबॉर्शन के बाद भी, गर्भपात के बाद भी आपको हैवी ब्लीडिंग होती रहती है। नॉर्मल एबॉर्शन में क्या होता है कि अगर आपका एबॉर्शन कंप्लीट हो जाता है तो आपकी ब्लीडिंग 10 से 15 दिन के बाद से बंद हो जाती है। लेकिन अगर आपका एबॉर्शन इनकम्प्लीट रहता है, आपका गर्भपात आधा अधूरा रहता है, तो आपका एबॉर्शन होने के बाद भी 15 से 20 दिन के बाद भी आपको हैवी ब्लीडिंग होती रहती है। तो ये सबसे पहली पहचान होती है। दूसरी पहचान ये होती है कि एबॉर्शन जिस दिन आपने करवाया उस 2 दिन से 3 दिन के बाद भी ब्लीडिंग के साथ-साथ आपके टिश्यू के क्लॉट्स भी आ रहे हैं, ब्लड के क्लॉट्स भी आ रहे हैं, तो ये भी इंडिकेट करता है कि आपका एबॉर्शन कंप्लीट नहीं हुआ है, आपका एबॉर्शन इनकम्प्लीट है। इसके अलावा Incomplete abortion की पहचान होती है कि आपके पेट में बहुत ज़्यादा पेन होता है, हैवी पेन होता है और बहुत ज़्यादा क्रैम्प होता है। आपका पेट का जो निचला हिस्सा होता है उसको अगर आप प्रेस करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा पेन होता है और आपको डिस्कम्फर्ट फील होता है। इसके अलावा जो अगली पहचान होती है आपके Incomplete abortion की, वो ये होती है कि एबॉर्शन के 2 से 3 दिन के बाद आपको फीवर आता है। ये फीवर आपको 2 से 3 दिन के बाद भी अगर कंटिन्यू रहता है तो ये इंडिकेट करता है कि आपका एबॉर्शन कंप्लीट नहीं हुआ है। तो ये सारे सिम्टम्स होते हैं, ये सारे लक्षण होते हैं जो ये बताते हैं कि आपका एबॉर्शन इनकम्प्लीट है, आपका गर्भपात पूरा नहीं हुआ है। तो ये सारे सिम्टम्स अगर आपको एबॉर्शन के दौरान आ रहे हैं तो आपका एबॉर्शन इनकम्प्लीट होता है, आपका गर्भपात अधूरा होता है। तो Incomplete abortion में आपको क्या करना चाहिए, तो इसके बाद से आपको सोनोग्राफी करवानी चाहिए।
सोनोग्राफी में ये पता चल जाता है कि एम्ब्रियो का, भ्रूण का कितना टुकड़ा यूट्रस में रह गया है और उसके बाद से आपको डॉक्टर को दिखाते हैं। नॉर्मली डॉक्टर इस कंडीशन में मिसोप्रोस्टोल 200 mg की टू टैबलेट्स आपको देते हैं। ये टू टैबलेट्स आपको वजाइना में इंजर्ट करना रहता है, वजाइना में डीपली आपको इंजर्ट करना रहता है। मिसोप्रोस्टोल 200 mg का काम होता है में कॉन्ट्रैक्शन करता है और कॉन्ट्रैक्शन करके जो भ्रूण होता है, जो भ्रूण का पार्ट बचा हुआ होता है उसको बाहर निकाल देता है।
कि ये।
मिसोप्रोस्टोल 200 mg MTP kits में जो चार गोलियां छोटी-छोटी होती हैं वही मिसोप्रोस्टोल की टैबलेट होती है 200 mg। तो उसी में से टू टैबलेट्स आपको यूज करना रहता है, आपके वजाइना में इंजर्ट करना रहता है। तो इससे जो बचा हुआ एम्ब्रियो का टुकड़ा होता है, भ्रूण का टुकड़ा होता है, वो निकल जाता है, वापस आ जाता है और आपका यूट्रस क्लीन हो जाता है, आपका जो incomplete abortion होता है वो कंप्लीट हो जाता है। लेकिन फिर भी अगर आपको इसके बाद भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपको डॉक्टर से एडवाइस लेना चाहिए कि आपको क्या करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, I hope कि अब आप इस वीडियो से ये जान गए होंगे कि incomplete abortion के क्या सिम्टम्स होते हैं, अधूरे गर्भपात के क्या लक्षण होते हैं, क्या पहचान होती है और अगर आपका अबॉर्शन इनकम्प्लीट रहता है तो आपको क्या करना चाहिए। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, यूजफुल लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Thank you.